हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं टाटा ब्रांड की Harrier कार की fearless Dark Addition की, जो कि काफ़ी सुंदर लुक में हमें देखने को मिलती है। और इसमें कुछ ऐसे Features हैं जो इसे और एडवांस बनाते हैं, जैसे कि इसमें टर्बो चार्ज इंजन मिलेगा 2.0 लीटर वाला। डीजल में माइलेज काफ़ी अच्छा देती है, जैसे कि 16.8 किलोमीटर पर लीटर का कंपनी दावा करती है। और वहीं पर इसमें आपकी टॉप स्पीड जो दी गई है वो एक सौ पचानवे किलोमीटर की टॉप स्पीड दी गई है। एलॉय व्हील आप देख ही रहे हैं, काफ़ी बड़े 19 इंच के एलॉय व्हील देखने को मिलते हैं। और इस कार के अंदर एस ओ एस वाला बटन भी इसमें मिल जाता है, T P M tyre pressure monitor मिल जाता है, L E D D R L, L E D headlight, ये सारी चीज़ें एल ई डी में आपको देखने को मिलेंगी। रेन सेंसर वाइपर मिल जाते हैं, क्रूज कंट्रोल जैसे Features मिलते हैं, बड़ा बूट स्पेस इसमें मिलता है। अगर साइड की प्रोफाइल से हम बात करें तो काफ़ी अच्छा लुक देखने को मिलता है। चारों तरफ से वॉक अराउंड में दिखा देता हूँ। इस कार के अंदर इंजन की अगर बात की जाए तो इंजन इसमें 2.0 लीटर टर्बो चार्ज वाला आपको देखने को मिलेगा, जो कि 1956 सीसी में आता है। मैक्सिमम पावर जो है वो एक सौ सड़सठ पॉइंट बासठ B H P power generate करता है सैंतीस सौ पचास आर पी एम पर। ये सारी चीज़ इसमें देखने को मिलती है। 6 स्पीड गियर बॉक्स आपको देखने को मिलेगा। फ्यूल टाइप डीजल है तो ये भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर देखेंगे तो एक कनेक्टेड लाइट फ्रंट में आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि डी आर एल पूरा देखने को मिलता है। ये काफ़ी अच्छा लुक हमें देखने को यहाँ पर मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से तो भाई फ्रंट लुक जो है वो काफ़ी बेहतर है। और ब्लैक कलर में वाइट लाइट कितनी सुंदर लगती है, आप खुद ही देख सकते हैं कितनी प्यारा लुक यहाँ पर देखने को मिलता है। टाटा की ब्रांडिंग देखने को मिलती है और यहाँ पर Harrier लिखा हुआ है, तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है। ये कुछ इस टाइप से जो पूरी जो दी गई है लाइट वो इसकी, अ, जो शान है उसे और ज़्यादा बढ़ाती है और इसका लुक जो है वो काफ़ी अच्छा प्रेजेंट देखने को हमें मिलता है। अगर यहाँ पर देखते हैं, जैसे यहाँ पर, अ, टाटा की ब्रांडिंग है, इसके नीचे 360 व्यू कैमरे का एक कैमरा लगा हुआ है, 360 व्यू कैमरा है, एलईडी डीआरएल, अ, और एलईडी इसमें लाइट आपको, अ, देखने को मिलेंगी, फॉग लैंप देखने को मिल जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। फ्रंट में पार्किंग सेंसर देखने को मिल जाते हैं कुछ इस टाइप से। तो मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी परफेक्ट दिया गया है इसमें सभी कुछ। अगर यहाँ पर एलॉय व्हील की बात करें तो एक सुंदर लुक दिया गया है ब्लैक कलर में, ब्लैक एडिशन में टाटा की ब्रांडिंग, फ्रंट में डिस्क ब्रेक और रियर में भी डिस्क ब्रेक ही आपको देखने को मिलेंगे। तो ये सारी चीज़ काफ़ी अच्छी है। क्लाइडिंग भी ब्लैक कलर में है और यहाँ पर डार्क लिखा हुआ है। और ऊपर की साइड में देखेंगे तो रेन सेंसर वाइपर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। ओ आर वी एम पर इंडिकेटर, इलेक्ट्रिक फोल्ड और यहाँ पर 360 व्यू कैमरे का एक कैमरा देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। ऊपर रूफ रेल आपको देखने को मिल जाती हैं, शार्कफिन एंटीना यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कुछ इस टाइप से। पैरारोनिक सनरूफ इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेगी।
कुछ इस टाइप से यहाँ पर देखते हैं तो Harrier भी साइड में लिखा हुआ है, तो मेरे हिसाब से तो भाई ये भी काफ़ी अच्छा लिखा हुआ है। कीलेस एंट्री इस कार के अंदर, डोर काफ़ी हैवी है और यहाँ पर देखने में भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। यहाँ पर देखेंगे रियर व्यू मिरर को सेट करने का पूरा ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ये कुछ इस टाइप से। और ये लुक कुछ अलग दिया गया है, सॉफ्ट टच है और चारों विंडो पावर का ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, हैंडल काफ़ी मजबूत है। ये कुछ सारे Features अच्छे हैं। यहाँ पर देखेंगे तो स्पीकर है, बोतल होल्डर, कुछ स्पेस, लाइट भी यहाँ पर दी गई है, तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर देखते हैं तो इलेक्ट्रिक वाली सीटें यहाँ पर आपको देखने को मिलती हैं, वेंटिलेटेड सीट्स देखने को यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। तो कुछ इस टाइप से ये दिया गया है, मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी अच्छा है। और इसके Price भी क्लियर मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। अंदर बैठते हैं तो अंदर बैठने के बाद कुछ इस टाइप से पूरा लुक यहाँ पर देखने को मिलता है। तीन पैंडल आपको देखने को मिलेंगे क्योंकि मैनुअल ट्रांसमिशन में ये है। हुड ओपन करने का ऑप्शन नीचे ही है। ये एसी वेंट यहाँ पर दिए गए हैं, पुश स्टार्ट स्टॉप का बटन दिया गया है और यहाँ पर सॉफ्ट टच कुछ इस टाइप से दी गई है। यहाँ पर लाइट भी आपको मिल जाएगी। तो ये कुछ इस टाइप से स्टेयरिंग है, टाटा की ब्रांडिंग यहाँ पर आप मिलती है। क्रूज कंट्रोल इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेगा और म्यूजिक चलाने के लिए ये कुछ जैसे हम चाबी ऑन करते हैं तो कुछ इस टाइप से हो जाता है। और ये कनेक्टेड लाइट भी है इसमें, ये कुछ इस टाइप से ब्लू कलर में आप देख रहे हैं तो काफ़ी अच्छा लुक देखने को मिल जाता है। टच स्क्रीन सिस्टम काफ़ी बड़ा है इस कार के अंदर, वो भी चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये सारी चीज़ ये आप देख सकते हैं तो काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर हमें देखने को मिलता है टचोमीटर में। और यहाँ पर लेदर स्टीयरिंग मिलेगा, क्रूज कंट्रोल इधर है और इधर म्यूजिक कंट्रोल है और कॉल रिसीव करने का सिस्टम मिलता है। और ये बॉटम स्टीयरिंग यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगा। टच स्क्रीन सिस्टम 12 इंच वाला 12.29 इंच में मिलता है कुछ इस टाइप से। और ये खुद ही देख सकते हैं 360 व्यू ऑन है। और यहाँ पर एसी का एसी वेंट यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। यहाँ पर सारे Features देखने को मिलते हैं, क्या-क्या हमें करना है यहाँ से, तो यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ ये सॉफ्ट टच के साथ में लाइट और ये मोड मिल जाते हैं इसमें कुछ इस टाइप से, तो ये काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर देखते हैं तो आगे की साइड में आप चार्जिंग का ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये सारा लुक जो है काफ़ी अच्छा लुक इस कार के अंदर दिया गया है। मैनुअल गियरबॉक्स यहाँ पर आपको दिया गया है, 6 फॉरवर्ड एक रिवर्स का, तो मेरे हिसाब से ये भी काफ़ी अच्छा है। हैंड ब्रेक भी आपको मिल जाएगा यहीं पे, ये कुछ इस टाइप से गियर, ये गियर है। और यहाँ पर हैंड ब्रेक यानी पार्किंग में खड़े करने के लिए एक बटन दिया गया है। और चाबी यानी कि जो की है वो काफ़ी हैवी है। और ये कुछ इस प्रकार से आर्मरेस्ट के नीचे स्पेस दिया गया है, इसमें चार्जिंग का ऑप्शन भी मिल जाता है और ये काफ़ी सॉफ्ट टच है। तो मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी परफेक्ट है। आपको कैसी अंदर से ये कार लग रही है आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर ऊपर की साइड में देखते हैं तो यहाँ पर ऑटोमेटिक मिरर यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है और ये यहाँ पर लाइट मिल जाती है। और यहाँ से सनरूफ ओपन करने के लिए ये कुछ इस टाइप से स्विच मिल जाते हैं। और पैरारोनिक सनरूफ इस कार के अंदर आपको मिल जाती है। तो पैरारोनिक सनरूफ का कुछ अलग ही सिस्टम होता है, क्योंकि लोगों के थिंकिंग है कि सनरूफ कार के अंदर होनी चाहिए और पैरानोमिक सनरूफ ज़्यादा ओपन होती है तो खड़े होने के लिए ज़्यादा स्पेस मिल जाता है। यहाँ पर एयर बैग, यहाँ पर एयर बैग और यहाँ पर एयर बैग, यानी कि इसमें काफ़ी सारे एयर बैग मिलते हैं, हैंडल मिल जाते हैं। और ये सनरूफ यहाँ पर सॉरी सन वाइज़र यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। इसमें लाइट मिल जाती है, मिरर मिल जाते हैं, इधर की साइड में कुछ नहीं मिलता। तो ये सारी चीज़ है। तो एसओएस का बटन यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। तो Features तो इस कार के अंदर काफ़ी अच्छे मिलते हैं, काफ़ी बढ़िया Features इस कार के अंदर मिलते हैं और Features से लेस ये कार हमें मिल जाती है। तो मेरे हिसाब से तो भाई ठीक है। आप अपनी कमेंट करके राय दर्ज कर सकते हैं। अब दूसरे वाले गेट पर चलते हैं और वहाँ पर भी देखते हैं कि हमें और क्या-क्या मिलने वाला है। और यहाँ पर अब गेट को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप से हमें पूरा गेट यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगा। तो मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी क्लियर चीज़ यहाँ पर देखने को मिल जाती है। यहाँ पर वही सारी चीज़ें मिल जाती हैं और काफ़ी अच्छा है, यानी कि इस, इसका जो हैंडल है वो भी काफ़ी मजबूत है। नीचे की साइड में लाइट मिलती है। इधर देखते हैं तो यहाँ पर एयर बैग मिल जाएगा और यहाँ पर सॉफ्ट टच में लाइट के साथ में मिलता है। और यहाँ पर आपको जो है इलेक्ट्रिक सीट यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती है, तो ये काफ़ी अच्छा है। वेंटिलेटेड सीट्स है, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। और अब एक मतलब जो बड़ी लेवल की कारें हैं उनमें वेंटिलेटेड सीटें आ जाती हैं। और यहाँ पर आपको सभी सीटों पर सीट बेल्ट का ऑप्शन मिल जाता है। अगर हम पीछे की साइड में देखते हैं तो अंदर बैठने के बाद भी देखेंगे कितना स्पेस है। और यहाँ पर कुछ इस टाइप से इसे बंद भी कर सकते हैं, जैसे कि बाहर से फिर कुछ नहीं दिखाई देता अंदर का, तो ये जाली है कुछ इस टाइप से। तो ये मेरे हिसाब से तो काफ़ी ठीक है। अब अंदर बैठ के देखें तो कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है। यहाँ पर हेडरेस्ट कितने प्यारे दिए गए हैं, तो ये भी चीज़ है। यहाँ पर सीट बेल्ट है, काफ़ी सॉफ्ट सीटें इस कार में आपको मिल जाती हैं, लेदर सीटें हैं। और अंदर बैठने के बाद स्पेस देखा जाए तो स्पेस काफ़ी बच जाता है कुछ इस टाइप से, बहुत आसानी से बैठ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर एसी बैंड साइड में आपको दिए गए हैं, तो गर्मी लगेगी नहीं बिल्कुल भी। और ये सारी पीछे की लाइट यहाँ पर दी गई हैं, जो कि रीडिंग लैंप है। यहाँ पर पकड़ कर बैठने के लिए हैंडल है और कुछ इस टाइप से पूरा लुक देखने को मिलता है। अगर यहाँ पर थोड़ा सेफ्टी फीचर की इसकी बात करें तो सेफ्टी फीचर काफ़ी अच्छे इस कार के अंदर दिए गए हैं और मेरे हिसाब से तो पीछे का जो लुक है ये भी काफ़ी अच्छा है। सेफ्टी फीचर में एंटी ब्रेक लॉकिंग सिस्टम मिलता है, centre lock, child safety door lock और इसमें seat belt warning, door ajar warning, traction control, TPM, tyre pressure monitor, electronic stable control और इसमें स्पीड अलर्ट, हिल डिसेंट और हिल असिस्ट जैसे Features मिल जाते हैं इस कार के अंदर, जो कि इसे और मजबूत और इसके जो है लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए ये Features काफ़ी हैं। यहाँ पर देखेंगे तो चार्जिंग के पॉइंट यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएंगे। तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर देखने को मिलता है।
मेरे हिसाब से काफ़ी परफेक्ट है, जैसा कि इसमें बैठने के बाद फीलिंग आ रही है वो काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पर हम देखते हैं तो कुछ इस टाइप से पीछे की साइड में देखेंगे तो सार्फिन एंटीना स्पॉइलर कुछ इस टाइप से, वाइपर भी पीछे मिल जाता है। और यहाँ पर देखते हैं तो ये वाइपर मिल जाएगा, डीफॉगर मिलता ही है, टाटा की ब्रांडिंग Harrier लिखा हुआ है। तो ये सारी चीज़ें हैं। पीछे की साइड में कैमरा भी मिलेगा क्योंकि 360 व्यू है, तो ये सारी चीज़ें हैं। और बूट स्पेस की अगर हम बात करें, पहले तो आप ये देख लें स्पॉइलर में भी लाइट दी गई है और यहाँ पर वॉशर भी है, तो ये सारी चीज़ है। अगर इसके बात कर लें हम यहाँ पर तो Harrier लिखा हुआ है और नीचे की साइड में पार्किंग सेंसर दिए गए हैं। बूट स्पेस काफ़ी बड़ा है इस कार के अंदर, 445 लीटर का बूट स्पेस है, जो कि काफ़ी बड़ा बूट स्पेस इस कार के अंदर मिल जाता है। टायर साइज काफ़ी चौड़े चौड़े टायर दिए गए हैं। स्पेस आप देख सकते हैं, स्टपनी का टायर भी नीचे दिया गया है, ये कुछ इस टाइप से। तो मेरे हिसाब से भाई ठीक है। बाकी अगर ऊपर ही देते इसमें बूट स्पेस में तो जगह फिर कम रह जाती अगर टायर ऊपर दे दिया जाता तो। और यहाँ पर फ्यूल टैंक अगर हम बात करें फ्यूल टैंक की तो लगभग 50 लीटर का फ्यूल टैंक इस कार के अंदर आपको मिल जाता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं तो कुछ इस टाइप से यहाँ पर राइट साइड में फ्यूल टैंक मिलता है। कनेक्टेड लाइट मिल जाती है, टेल लाइट जो है वो कनेक्टेड लाइट है, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है। अगर Price की बात करें तो एक्स शोरूम 25 लाख रुपए है और वहीं पर अगर ऑन रोड की बात करें तो लगभग लगभग 29 लाख प्लस में ये कार आपको देखने को मिलेगी। अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द।